दोस्तों, आज की ये वीडियो अगेन आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। अगर आप कोई Credit Card अप्लाई करने की सोच रहे हैं, आपके पास कोई Credit Card नहीं है और आप पेटीएम का ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं, तो आपको इस वीडियो को एंड तक देखना चाहिए। स्क्रीन के ऊपर जैसा कि देख पा रहे हैं, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, बात करने वाले हैं Paytm HDFC bank select credit card के बारे में, जो आपको प्रोवाइड करता है इंस्टेंटली कुछ मिनटों के अंदर में 10 लाख रुपए तक का क्रेडिट लिमिट अगर आप एलिजिबल होंगे। स्टार्टिंग जो लिमिट होगी वो दस हज़ार रुपये से शुरू होगी और मैक्सिमम आपकी योग्यता, आपकी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग आपको मिलता है 10 लाख रुपए तक का क्रेडिट लिमिट। HDFC के इस Credit Card से पेटीएम के ऊपर अगर आप शॉपिंग करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, तो आपको 5% तक का कैशबैक देखने के लिए मिलेगा। वहीं ढेरों बेनिफिट्स हैं, जैसे कि पचहत्तर हज़ार रुपये तक का आपको मेंबरशिप वाला पेटीएम फर्स्ट मेंबरशिप आपको फ्री ऑफ कॉस्ट के ऊपर आसानी से मिल जाता है। तो वीडियो को एंड तक देखिए, इस वीडियो में आपके लिए ढेरों इन्फॉर्मेशन है इस Credit Card के बारे में, जो कि आपको फ्यूचर में हेल्प करेगा एक बढ़िया Credit Card अप्लाई करने में। तो एक छोटा सा अपडेट पहले, उसके बाद हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। क्या आप अपने लिए बेस्ट Credit Card ऑप्शन ढूंढ रहे हैं? तो उसके लिए बहुत आसान सा ट्रिक है जिसे आपको फॉलो करना होगा। गूगल पे जाइए, गूगल पे जाकर सर्च करिए apps Guruji dot com. Screen के ऊपर जैसा कि देख पा रहे हैं, ये स्पेलिंग आपको एक साथ लिखनी होगी और सिंपली आपको करना है सर्च। आपको सर्च लिस्ट में ये भी डिटेल दिख जाएगा, इसे सिंपली क्लिक करना है, ये वेबसाइट ओपन होगा और यहाँ पे आपके लिए ढेरों Credit Card के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि कैसे आपको ये Credit Card अप्लाई करना है, आपके लिए Credit Card कैसा रहेगा, और ये सभी इन्फॉर्मेशन पूरी तरीके से फ्री है, किसी भी तरीके का चार्ज नहीं देना है, बस इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करिए और अगर आप एलिजिबल हैं तो आप अपने लिए Credit Card अप्लाई कर सकते हैं। तो आज के टाइम में अगर आपके पास एक Credit Card है तो आप साल के ढेरों पैसे बचा सकते हैं। अगर आप पेमेंट करते हैं यूपीआई से, डेबिट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं, इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल करते हैं, तो आपको उसके ऊपर रिवॉर्ड्स या कैशबैक या फिर ऑफर देखने के लिए नहीं मिलता है। वहीं आपके पास अगर एक Credit Card है तो आपको सालाना ढेरों ऑफर्स, शॉपिंग्स ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन हो, देखने के लिए ज़रूर मिलता है। पेटीएम और HDFC bank के साझेदारी से मिलने वाला ये HDFC select credit card, जो कि आपको सिर्फ आपके KYC document के ऊपर आसानी से मिल जाता है। ये Credit Card आपको इंस्टेंटली कुछ मिनटों के अंदर में मिल जाता है, जो कि आप ऑनलाइन ऑफलाइन इस्तेमाल कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। आपको 50 दिनों का रीपेमेंट समय भी मिलता है, 10 लाख रुपए तक का क्रेडिट लिमिट भी देखने के लिए मिलता है, जो कि सिर्फ KYC document के ऊपर आप आसानी से ले सकते हैं। इस Credit Card को इस्तेमाल करने के बहुत सारे ऑप्शंस हैं, ऑफलाइन ऑनलाइन आप विड्रॉल भी कर सकते हैं अगर आपके इस Credit Card में आपको फीचर्स मिलता है। आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो, सैलरीड पर्सन हो, आपका अगर इनकम का सोर्स है तो आप इस Credit Card को ले सकते हैं, आपकी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग आपको ये मिल जाता है। देखते हैं Paytm HDFC bank select credit card के ऊपर मिलने वाले ढेरों बेनिफिट्स क्या हैं।
सबसे पहले बेनिफिट्स कि आपको यहाँ पे दस हज़ार रुपये से लेकर दस लाख रुपए तक का क्रेडिट लिमिट आपकी योग्यता, आपकी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग मिल जाता है आपको। आपको भुगतान करने के लिए, रीपेमेंट करने के लिए समय जो मिलता है वो पचास दिनों तक का होता है, जो कि विदाउट इंटरेस्ट, बिना ब्याज आपका जो है यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। सिर्फ केवाईसी डॉक्यूमेंट के ऊपर आप ये Credit Card अप्लाई कर सकते हैं। इंडिया के किसी भी कोने से आप अपना ये Credit Card ऑफलाइन online इस्तेमाल या फिर अप्लाई कर सकते हैं। पेटीएम के लगभग हर ट्रांजैक्शंस के ऊपर, खासकर पेटीएम मॉल के ऊपर आपको पाँच परसेंट तक का कैशबैक इस Credit Card के ऊपर देखने के लिए मिल जाएगा। वहीं Paytm HDFC bank select credit card के ऊपर आपको सत्तर हज़ार रुपये तक का जो बेनिफिट देने वाला पेटीएम फर्स्ट मेंबरशिप फ्री देखने के लिए मिलता है। वहीं जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एक परसेंट तक का कैशबैक ऑफर लगभग हर ट्रांजैक्शन के ऊपर देखने के लिए मिलेगा। चार एड ऑन कार्ड आप ले सकते हैं इस Credit Card के ऊपर। जैसे ही आपका कार्ड खो जाता है तो रिपोर्ट करने के बाद कोई भी लॉस होता है तो उसके लिए आप जिम्मेवार नहीं होते हैं, यानी उसके लिए आपको पेमेंट नहीं करना होगा। स्मार्ट पे एप्लीकेशन के जरिए आप अपने Credit Card को इस्तेमाल कर सकते हैं बिल पेमेंट और अलग-अलग ऑप्शंस के लिए। वहीं एयरपोर्ट लॉन्ज आपको फ्री मिलता है, जो कि साल का आठ एयरपोर्ट लॉन्ज फ्री मिलता है, जिसे आप क्वार्टरली इस्तेमाल कर सकते हैं। पूरे महीने में लगभग 500 का फ्यूल सरचार्ज आपको यहाँ पे माफ़ जो है देखने के लिए मिलेगा। Credit Card के ऊपर आपको मेंबरशिप फ़ी भी देना होता है, लेकिन अगर आप पचास हज़ार रुपये तक का इस्तेमाल कर लेते हैं तो आपको मेंबरशिप फ़ी यहाँ पे नहीं देना होगा, जो कि माफ़ हो जाएगा। इसी तरीके से रिन्यूअल रीपेमेंट करने के लिए आपको डेढ़ लाख रुपए तक का सालाना जो है एक्सपेंस करना होगा इस Credit Card से, आपका रिन्यूअल फ़ी भी माफ़ हो जाएगा। इसमें ईएमआई ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है। आपको कॉन्टैक्टलेस पेमेंट की सुविधा देती है सिर्फ और के साथ ढेरों ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनके ऊपर इस Credit Card से आप नो कॉस्ट ईएमआई के ऊपर उसे बाई कर सकते हैं। इसके अलावा ढेरों ऐसे बेनिफिट्स हैं जो कि आप जो है वेबसाइट के ऊपर जाकर कंप्लीटली देख सकते हैं।
अगर आपके पास इनकम का प्रूफ नहीं है, चाहे वो बैंक स्टेटमेंट हो या फिर आपका कोई सैलरी स्लिप, तो आप इस मेथड को यूज़ कर सकते हैं। आप ले सकते हैं आधार कार्ड और पैन कार्ड की मदद से इंस्टेंट घर बैठे कुछ मिनटों के अंदर लोन, बिना किसी गारंटी, बिना किसी एडवांस पेमेंट के। करना है आपको सिंपली गूगल पे जाना है और सर्च करना है आपको यहाँ पे आधार से लोन डॉट कॉम। जैसा कि देख पा रहे हैं एक साथ कंप्लीट लिखना है आधार से लोन, आपको इस पे करना है टैप। आप आ जाएंगे इस वेबसाइट के अंदर जहां पे आपको ढेरों इन्फॉर्मेशन loan application के बारे में देखने के लिए मिल जाएंगी। और ये सभी एप्लीकेशंस बिना गारंटी, बिना किसी एडवांस पेमेंट, बिना किसी फ़ी के इंस्टेंट लोन प्रोवाइड करती है, सिर्फ आपके केवाईसी डॉक्यूमेंट के ऊपर। ये वेबसाइट कंप्लीटली आपके लिए फ्री है, किसी भी तरीके का चार्ज नहीं देना है। बस इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करिए, एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से download करिए और लोन अप्लाई करिए।
ये देखते हैं अगर आप इस Credit Card को अप्लाई करने की सोच रहे हैं तो आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है आप इंडियन सिटीजन होने चाहिए, आपकी एज 18 टू 60 इयर्स कम से कम होनी चाहिए, क्रेडिट स्कोर आपका ठीक होना चाहिए। खासा पेटीएम या फिर एचडीएफसी बैंक के अगर आप एग्जिस्टिंग क्लाइंट हैं तो ये Credit Card आपको और भी आसानी से मिल जाता है। आधार लिंक मोबाइल नंबर की रिक्वायरमेंट होगी।
आपके पास मंथली इनकम का सोर्स होना चाहिए, सेविंग अकाउंट की रिक्वायरमेंट हो सकती है और साथ में चाहिए होगा इंटरनेट बैंकिंग। डॉक्यूमेंट्स की अगर बात कर ले तो डॉक्यूमेंट्स में आपको पैन कार्ड, आधार कार्ड देना होगा, यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट देना होगा, या फिर आप आईटीआर या फिर सैलरी स्लिप या फिर अगर आपका कोई Credit Card पहले से है तो उसका पुराना बिल भी आप यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं डॉक्यूमेंट्स के अंदर। अब कॉस्ट की अगर बात कर ले तो सबसे पहले तो ज्वाइनिंग फ़ी आपको थाउजेंड रुपीज़ देना होता है जो कि जीएसटी के साथ होता है, लेकिन पचास हज़ार रुपये के सालाना इस्तेमाल के ऊपर ये आपका वे ऑफ हो जाता है। मेंबरशिप फ़ी की बात कर लूँ तो थाउजेंड रुपीज़ अगेन आपको देना होगा, लेकिन रिन्यूअल फ़ी आपका माफ़ हो जाएगा अगर आप सालाना डेढ़ लाख रुपये तक का जो है यहाँ पे इस्तेमाल कर लेते हैं। ये ज्वाइनिंग फ़ी में आपको ये गिफ्ट वाउचर मिल जाता है पचास हज़ार रुपये के इस्तेमाल करने पे, क्वार्टरली अगर इसे आप इस्तेमाल करते हैं। इंटरेस्ट अगर आप अपने बिल को ईएमआई में कन्वर्ट करके पेमेंट करते हैं तो लगभग पैंतीस परसेंट तक का सालाना आपको इंटरेस्ट पे करना होगा। वहीं प्रोसेसिंग फ़ी आपको चार परसेंट तक देना होगा अगर आप उसे ईएमआई में कन्वर्ट करते हैं। इन सभी चार्जेस के ऊपर एटीन परसेंट का जीएसटी है, लेट पेमेंट फ़ी भी आपको देना होगा। तो ये सारे कॉस्ट हैं आपको यहाँ पे पे करने होंगे। इसके अलावा बाउंसिंग चार्ज वगैरह भी होता है, ईसीएच बाउंसिंग चार्ज अगर आपने यहाँ पे ईसीएच मैंडेट कंप्लीट किया हुआ है। इंपॉर्टेंट है कि आप Paytm HDFC bank select credit card apply कैसे करेंगे। तो आपके पास दो तीन अलग अलग ऑप्शंस हैं, आप उनके जरिए घर बैठे भी अप्लाई कर सकते हैं और online भी अप्लाई कर सकते हैं। खासा ध्यान रखिएगा कि आपका सिविल स्कोर ठीक होना चाहिए। जैसा कि देख पा रहे हैं, सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है पेटीएम एप्लीकेशन। पेटीएम एप्लीकेशन अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो पेटीएम के डैशबोर्ड पे ही आपको दिखाई दे जाएगा पेटीएम के अंदर Credit Card का ऑप्शन। Paytm Credit Card पे टैप करिए, वहाँ पे डिटेल अपनी सबमिट करिए और Credit Card के लिए अप्लाई करिए। वहीं दूसरा ऑप्शन आपके पास है एचडीएफसी बैंक का कोई ब्रांच आपके नज़दीकी है तो वहाँ पे चले जाइए और वहाँ पे अपना कंप्लीट केवाईसी करिए, डॉक्यूमेंट्स दीजिए और अप्लाई करिए इस Credit Card के लिए। इसके अलावा भी एक ऑप्शन है जो कि है थर्ड पार्टी अप्लाई करने का। आज के डेट में बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन हैं जो कि Credit Card ऑप्शंस प्रोवाइड करते हैं। आपको अगर यहाँ पे कोई एचडीएफसी बैंक का Paytm HDFC bank select credit card का ऑप्शन मिलता है तो आप इस Credit Card को उनके जरिए भी अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ एक बेहतर Credit Card अप्लाई करने में ये वीडियो आपकी हेल्प करेगी और आपको ढेरों ऑफर्स बेनिफिट्स जो है देखने के लिए मिलेगा। इस वीडियो से संबंधित कोई भी क्वेरी आपके मन में हो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके उन क्वेरीज को जरूर सॉल्व करूंगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूं दोस्तों फिर आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।